राम जी सबरी के भक्ति को देखकर बहुत प्रसन्न होते हैं और कहते हैं सबरी आज तुमसे मैं नौ प्रकार की भक्ति की बात करूँगा कौन सी बाते बताते हैं भक्ति के बारे में नौ प्रकार के आये सुनते हैं प्रथमा भगति संतनकर संगा दूसरिरति मामा कथा प्रसंगा प्रथमा भगति संतनकर संगा दूसरिरति मामा कथा प्रसंगा गुरुपदपंकज सेवा तीसरि भगतियमा चौति भगति मामा गुनागन करें कपटत जिगां जैसी आराम जै जैसी आराम जैसी आराम जैसी आराम जैसी आराम राम जी कहते हैं यह सबरी पहली भगति देखो यह विशे बहुत मन से सुनी है क्योंकि यहां जो लोग बैटे हैं वो सचमी भगवान को पाना चाहते हैं भगवान से जुड़ना चाहते हैं भगवान के कृपा का लाब उठाना चाहते हैं तब ही रात को इतनी बज़े आई हो आप लोग तो पहली भगति क्या है प्रधम भगति संतन कर संगा अगर भगवान को पाना है तो सबसे पहले संग करिए संग किसका संथ लोगों का अब आप जब संथ की हो रही है न तो संथ तो एक तो पेटिंट संथ है जो टीका चंदन लगाते हैं गले में कंठी माला पहनते हैं सफेद और गिरुआ कपड़ा पहनते हैं लेकिन ऐसा नहीं है जो साधारण कपड़े में रहते हैं उनमें भी बहुत सारे संथ लोग होते हैं जो अच्छे लोग हैं उनके संग में रही है जो परमात्मा से प्रेम करते हैं उनके साथ रही है दूसरी भक्ति मेरी कथा से प्रेम करिए भगवान की जो कथा है ना उसको दिल लगा के सुनो देखो किसी को जानने वेगर उसके बारे में आप कभी अच्छी तरह से उससे जुड़ नहीं सकते जब किसी के बारे में सुनते हो बहुत अच्छे हैं वो तब उनसे मिलने की इच्छा होती है तो कथा में भगवान के बारे में हमको पता चलता है कि भगवान हमारे लिए कितना करते हैं इसलिए भगवान की कथा सुने गुरु पद पंकज सेवा तीसरी भगती अमार चौथी भगती ममगुनगन करई कपटत चिगार गुरु पद सेवा इसका मतनब क्या है ये नहीं कि बाबाजी का पैर दबावा घंटा घंटा उससे पुछ बला नहीं होगा उन्होंने जो ज्यान दिया है आपको जीवन में अमल करने के लिए न उसको विचार करो सोचो समझो अपने जीवन के दुरगुणों को छोड़ने की कोशिश करो और निरभिमान होकर जिंदगी जी होगा अभिमान से युक्त होकर नहीं तीसरी भक्ती ये थी कि निरभिमान होकर गुरुदेव की सेवा करना मतलब सेवा मतलब सबसे बड़ी सेवा है कि उनकी कहे हुए अनुसार अपने जीवन को जीने का प्रयत्न आप मानलो अपने पिता जी की खुब सेवा कर रहे हो सर दबा रहे हो उनके कपड़े दुम दे रहे हो लेकिन उनकी बात एक दम नहीं मानां गुए हो तो वो खुश होँगे नहीं खुश होँगे आप से कहेंगे तुम मिरे नजर के सामने मताओ इसलिए उनके आग्या में रहना जरूरी है सेवा से भी जरूरी और सेवा हो जाए तो प्रेट बहुत बढ़िया है चौथी भगती मम गुनगन करें कपट जीगान भगवान का जो गुनगान है न एकदम सच्चे मन से होना चाहिए एकदम सच्चे मन से उसमें मिलावट नहीं करनी चाहिए कुछ लोग पूजा पाट के नाम पर भोंग करते हैं उसका कोई फल नहीं है छोटा पूजा हो सत्यनारायन ब्रत की कथा हो एकदम ठीक ठीक तरीके से हो दिखावा ना हो हम सब अधिकतर दिखावा करते हैं कैसे दिखावा करते हैं जब पूजा करेंगे न तो पंडी जी से समान के लिस्ट बनवा लेंगे और फिर दुकान पर जाएंगे और कहेंगे सेट जी हाई पूजा का समान देतीजेगा तो पूजा का समान देने का मतलब क्या सब एक्सपायर माल जितना आपके पास वो सब दे दीजे सड़ी वी सो पाड़ी किसको चढ़ाएंगे गड़े जी को चढ़ाएंगे वो लाल लल कपड़ा आता है किस लिए भगवान को चढ़ाने के लिए कच्छा भी बने तो फाट जाए होता है न कुछ न टेली काट रहता न सूती रहता है अब किस लिए भगवान को दे रहे हैं यह भगवान आप पहनिएगा तो मालोग मर्दिय से निकल के भगवान कहा इसका सिलवाक ले किया और पैंट कुरता पहिनेंगें जैसे पहिनेंगे सिलाई भी डार चली जाएगी बाहुना शुद्ध रखिए और चीज शुद्ध दीजिए छोटी सी चीज आप अरपिट करिए भगवान को लेकिन पवित्र हो शुद्ध हो और अच्छा हो चोथी भगती मम अगुनगन करें कपट जिगान एकदम निसकपट हो करके भगवान का गुड़ गान करिए मंत्र जापम मद्रध विस्वासा पंचम भजन सोवेद प्रकासा छटदमसील भिरति बहु कर्मा निरत निरंतर सजन धर्मा साथवसम मोहि मैं जग देखा मोते संत अधिक कर लेखा आठवज था लाब संतोसा सफने हो नहीं देखन पर दोशा नावामा सराला साबा तन अच्छा लहीना नावामा सराला साबा तन अच्छा लहीना मामा वरो सही अरशन दीना मामा वरो सही अरशन दीना आठवज था लाब संतोसा सपने हो नहीं देखन पर दोशा नावाम सराल साब सन च्छा लहीना मामा वरो सही अरशन दीना नववा हुए कउजिन के होई नारी पुरुस सच राचर कोई सोई अधिसय प्रियभा मिनि मोरे सकल प्रकार भगति द्रिल तोरे जोगी बिद्ध दुर लब गति जोई तो कहुआ दुस लब बैसोई ममदर सन खल परम अनूपा जीव पाव निजद सहज सरूपा जे सी आराम जे जे सी आराम जे सी आराम, जे जे सी आराम जे सी आराम की उमापति महादेव की ओम नमह पार्वती पते हरहार महादेव मंत्र जाप म मद्रध बेश्वासा पंचम भजन सो बेद अप्रकासा भगवान स्री राम, भगवान स्री कृष्ण, भगवान भुलेनात जो भी आपको पसंद है उनके नाम के मंद्र का खुब दिल लगा के जब करिए ये भगवान को पाने की पांचमी भक्ति है, पांचमी प्रकार की भक्ति है छटदमसील भीरति बहु कर्मा, निरत निरंतर सज्जन धर्मा धेर सारे कार्यों में हम खुद को उल्जहा के रखते हैं उससे सबसे बड़ा जो नुकसान होता है, वो हमारे समय का होता है आपके पास पता है न, कितना घंटा है, दिन रात मिला के कितना घंटा है, 24 घंटा, हाँ एकदम सही बताई है, आपको मिलेगा एक महाल एकटो टाफी है इनको याद कर लीजिगा न, सुभम, कौन बताया है अब 24 घंटा में चाहे 18 घंटा सो लीजिए बाकी 6 घंटा काम करिए चाहे 6 घंटा सो के 18 घंटा काम करिए, उतने समय है होता है क्या है, हम अधिकतर समय इधर उधर का बात में बरबात कर जाते हैं और भगवान के पास जाते हैं जल्दी जल्दी सताब्दी एक्स्प्रेस कीतर हां okay होगे भगवान कंफ्यूज रहते हैं कि हमको प्यार से हमारी प्राथना कर रहा है कि हमको गरी आ रहा है जब भगवान के पास जाओ पांच मिनट जाओ, दो मिनट जाओ, शांती से आँख बंद करके बैठो, बाहर जो भगवान का प्रतिमा है उसको देखो, और अंदर जो परमात्मा है उसका अनुभा करो, और एकदम छोटी में, जैसे वो आता है न, हेड्लाइन्स, आज की ताजा ख़बर, तो ऐसे अपने मेरा मन बहुत उदास है, इसको ठीक करिया, आत खता, आज हमने किसी को दुख पहुचा दिया है, अन्जाने में, कल से ऐसा नहीं करेंगे, क्यों मेरे साथ ऐसा ही होता है, सब लोग मुझे समझते नहीं है, सब की भुद्धी क्यों नहीं ठीक कर देते, ताकि सब लोग मु तो आप क्या करते हैं, आप सरपंच से परधान से एक अप्लिकेशन डाल देते हैं, फिर जब उसके पास फंड आता है, तो बिचारा बनवाता है, ऐसे भगवान के पास भी जब समय रहेगा, तो आपका काम कर देंगे, तो बहुत सारे कामों में अपने को उल्जहा के नहीं रखना है, कहने का मतलब ये है, जितना अधिक सदिक समय बचा सको, वो अपनी भक्ती में, अपने जीवन के अच्छे कारे में उसका प्रियोग करिए, सात्म सम मोही मैं जग देखा, मोते अधिक संत करी लेखा, सात्मी प्रकार की भक्ती है कि जितना जगत आपको दिख रहा है आखों से, उसको ऐसा अनभो करू ना, कि वो परमात्मा का सुरूप है, देखो असल में, जो शिव जी के मंदिर में जाते हो, शिव लिंग है, चाहे दुरगा जी की प्रतिमा है, वो क्या है? वो केवल पत्थर है, लेकिन प्राण पतिष्ठा की पूजा करके, हमने मान लिया है कि उसमें परमात्मा है, और यह सच भी होता है, तो जब उसमें परमात्मा है, तो क्या देह में परमात्मा नहीं है, देह में दुरात्मा है, नहीं, देह में भी इश्वर है, तो जब आप किसी से मिलिए, तो उसको जब नमस्ते करिए न, तो देखिए उसको, खुस उसको करिए, लेकिन भीतर से ऐसा महसूस करिए, कि ही प्रभू, अंतर्याम्या, प्रणामा है, जब किसी की सेवा करिए, किसी को जल पिलाईए, किसी को भोजन कराईए, तो यहसा मह करिए कि हम इसको नहीं कुछ दे रहे हैं इसके लिए कुछ नहीं कर रहे हैं इसके भीतर जोग प्रभू बैठे हुए न उसके लिए कर रहे हैं तो फिर क्या होगा कोई आपको दुश्मन दिखेगा ही नहीं सब आपको भगवान दिखने लगेंगे कठिंग हैं लेकिन असंतोशा, सपने हुँ नहीं देखाई परदोशा जीवन के हमारे सबसे बड़ी समस्याईए है असंतोश और इसके कारण हम सबसे अधिक दुखी होते हैं आपको पता होगा लोग पैसा कमाने के ओबर टाइम करते हैं और ओबर टाइम करकरके अपना शरीर खराब कर लेते हैं फिर जो ओबर टाइम करके पैसा ही कर्था करते हैं वो बाद में शरीर को ठीक करने के लिए हॉस्पिटल को दान कर देते हैं बाद समझ में आई न? एक मोबाइल का उधारन सबसे बढ़िया है मोबाइल होता है फोन पर बात करने के लिए आजकल सुभिधा आ गया है कि उसमें आप इमेल चेक कर सकते हैं इंटरनेट के थजरी आप रेल की टिकट जहाज की टिकट बना सकते हैं और टीवी किसलिए होता है टीवी देखने के लिए सिनीमा देखने के लिए कि डिस्क का केबल लगा दिया और अपना प्रोग्राम देखने लगे अब यह बात हम क्यों कह रहे हैं क्योंकि यह जो बच्चा लोग है न और बड़े लोग दूँगे उसमें पच्पच्ट खिलम रखेंगे और आती में रजाई के लिच्चे डाल के खिलम देखते रहेंगे और जो बैटरी साल बर चलने वाली है वो बैटरी 6 महिना में फेल हो जाती है अब ओबर लोड काम लोगे तो बैटरी सपोर्ट करेगी तूट फूट जाएगी अंदर से ऐसे ही शरीर की भी शम्ता है अगर आप इससे बहुत अधिक काम लेने लगोगे तो फिर क्या होगा अंदर से एक-एक बत्ता जो है न कमजोर हो जाएगा पैकिंग अच्छी रहेगी लेकिन अंदर का सारा आइटम लूज हो जाएगा अब इसका उधारन आपको बताते हैं आप टोस्ट मंगाते हैं न टोस्ट चाय में डूबा के खाने वाला कुर-कुर-कुर-कुर होता है उपर से पैकिंग ठीक रहता है लेकिन अगर उतारने चड़ाने में कभी गड़बड़ा जाता है कोई बारी समान उसकर पढ़ गया तो अंदर सब फूटा-फूटा रहता है इसलिए अपने शरीर और अपने स्वास्त का बहुत ध्यान दखिए ठीक तरीके से भोजन करिए समय पर भोजन करिए हाँ यह हमारी अम्मा रोज हमको जब-जब फोन पर बत्याती है तो पूछ कहती है खानों ना खा लिए दस जबात हो भी तो भी पूछेगे हम करें खा लिए हां कभी-कभी नहीं खाया होते तो जुट्टे करते खा लिए तो कहने मलब स्वस्त रही है संतो श्री जो आपको परमापमा दे रहा है उसमें खुश रही है दुखी होके अपना जीवन और खराब करेंगे दूसरे का दोश मत देखिए कल भी किसी विशे में हमने सुनाया था आपको कल्या परजो कि हम लोगों की आदत होती है कि दूसरे का छोटा सा दोश दिख जाता है तो उसका तिल का ताड़ बना देते हैं और उस पर खुब लंबा चोड़ा सत्संग करते हैं वो बुरी जाते हैं नावम सरल सबसन छलहीना मम भरो सहिया हरसन दीना अकपने मैं नवी भक्ति यह सब के साथ सरल हो जाएएं किसी को छीत मत करें किसी को दो खा मत दीजिए किसी गुम्रह मत करें एकदम साफ सुतरी जिन्दगी जीने की कोशिस कीजिए इसमें भी हम दो नमबर होते हैं फेल होते हैं फोन आता है ओफिस से तो पापा कहते हैं बेटा बोल दो पापा घर पे नहीं है तो वो कहता है अंकल अंकल पापा ने कहा है ना कि पापा घर पे नहीं है तो गलत सिखाते हैं फिर वो एक दिन हमसे भी गलत बोलता है जुट बोलता है उसकी आदत में शामिल हो जाते हैं नहीं बोलिया मेरा भरोसा करो जो तुम्हें चाहिए मुझे बोलो हम कुछ नुकुछ बैवस्था करेंगे बाकी इदर उदर हाथ पहलाने से कुछ नहीं मिलता सबके बाप जो है न वहीं मालिक है हमारे राम जी या आपके कृष्णी जी तो जो कुछ चाहिए उनको बोलो वो सही माद्यम बनाकर आपको आपके जरूरत दे देंगे यदि आप उसके पात्र हैं तो पात्र नहीं है तो कभी नहीं मिलेगा भगवान कहते हैं इस तरह की नौप्रकार की भक्ती बताने के बाद कि एक प्रकार की भी भक्ती किसी के जीवन में आ जाये न तो उसको मेरी प्राप्ती हो जाती है और जब मेरी प्राप्ती होती है न तो मेरा दर्शन होता है और दर्शन का फल क्या होता है जीव सदा सदा के लिए दुख के तप्त से दुख के प्रभाव से छूट जाता है इतनी सारी बात करने के बाद अपने बारे में राम जी बताते हैं जानकी के हरण के बाद सबरी उनको कहती है कि हे प्रभू आप यहाँ से जाए पंपा सर के पास आपकी सुग्रीव से हनुमान मित्ता कराएंगे और वो आपको आपके इस सीता की खोज में मदद करेंगे देखो एक भग्त भविश्य की घटना को बता रहा है क्यों बता रहा है यही भगवान के भग्ति और भगवान के प्राप्ति का फल है